Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ केसर पिस्ता पेड़ा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, क्योंकि फेस्टिव सीज़न शुरू हो चुका है, दिवाली आने वाली है दो तीन दिनों में, और ऐसे पे कुछ मीठा रेसिपी ना शेयर किया जाए कैसे हो सकता है। तो चलिए आज, आज हम बना रहे हैं केसर पिस्ता पेड़ा। तो उसके लिए मैंने एक पैन लिया है, आप पैन या कढ़ाई कुछ भी ले सकते हैं। यहाँ पर मैं इसमें डाल रही हूँ टू फिफ्टी ग्राम्स खोया, टू फिफ्टी ग्राम्स यानी कि पाव किलो मावा है, फीका है बिल्कुल, उसमें चीनी एडेड नहीं है। अब हम इसमें 80 ग्राम्स यानी कि 80 ग्राम चीनी ऐड कर रहे हैं। अभी सबसे पहले हमने क्या करना है, इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। और यहाँ पर अपना जो गैस का फ्लेम है उसको मीडियम रखा है। अभी जैसे ही चीनी और मावा हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ना, तो उसके बाद हमने गैस की फ्लेम को थोड़ा हाई कर लेना है। ये बहुत ही इजी रेसिपी है, ज़्यादा इसमें ये ज़्यादा टाइम कंज्यूम नहीं करती है, बट बनेगी बहुत ही, जो रिज़ल्ट होगा ना बहुत ही अल्टीमेट आएगा अगर आप ट्राई करेंगे तो। अभी इनको अच्छे से मिक्स करना है। जैसे जैसे चीनी मावा के अंदर जाएगी ना तो ये थोड़ा लिक्विड फॉर्म में आएगा, मीन थोड़ा गीला हो जाएगा मावा एक बार चीनी जाने से। और इनको मिक्स करना है पहले, सबसे पहले ये जब मिक्स हो जाएंगे ना तो हमने गैस की फ्लेम को अब थोड़ा हाई कर लेना है। फिर इसको मिक्स कर लिया है और ये मिक्स हो चुका है अच्छे से, मेल्ट हो गया काफ़ी हद तक। अभी बस क्या करना है, इसको चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है ज़्यादा। मतलब एक आधा सेकंड के लिए छोड़ सकते हो, बट ज़्यादा लंबा मत छोड़ना, ताकि नीचे लग जाता है, जल जाता है जल्दी से, और इसका थोड़ा कलर भी चेंज हो जाता है फिर। इसीलिए हम इसको थोड़ा चलाते जाएंगे, छोड़ेंगे नहीं। और गैस की फ्लेम है अभी हाई है। जब ये थोड़ा वापस गाढ़ा होने लगेगा ना, तब हमने इसकी फ्लेम को वापस से लो करना है, अभी हाई रखनी है, ताकि जो चीनी लिक्विड फॉर्म चीनी हुई थी ना, चीनी ने अपना पानी छोड़ा, वो उड़ेगा, तब वापस से ये नीचे चिपकना लगे, चिपकने लग जाएगा, स्टिक होगा नीचे। तो अभी मैंने एक ऐसा स्टील का चम्मच लिया है ताकि इसको हम जो भी इसके अंदर लम्स वगैरह ना बने, और अगर कुछ भी छोटे दाने रह गए हो ना तो वो थोड़े टूट जाए। अभी ये मैंने यहाँ पर दस पंद्रह केसर के धागे लेके डाले इनमें। आप थोड़ा भीगा हुआ हो ना तो वो भी डाल सकते हो, बट ऐसे भी इसका कलर अच्छा आएगा। बस कलर तो वैसे भी इसका इतने में इतने से इतने सारे मावे में इतने से केसर का नहीं आएगा, बट इसमें अपन थोड़ा आगे फूड कलर डालेंगे। ये हम फ्लेवर के लिए डाल रहे हैं सबसे ज़्यादा तो केसर, क्योंकि केसर पिस्ता पेड़ा है ना।
इनको मिक्स मिक्स करेंगे। अब ये देखिए थोड़ा थोड़ा सा ये हल्का सा ना गाढ़ा हो रहा है वापस से। साइड में भी जो लग रहा है ना उसको निकालते रहना, अदरवाइज़ क्या वो उधर जलेगा भी या चिपक जाएगा तो फिर वो बाद में रिमूव भी मुश्किल से होता है सूखने के बाद। ये देखिए ये इतना थिक हो चुका है। अभी हमने ना गैस के फ्लेम को थोड़ा थोड़ा क्या पूरा ही लो कर लेना है। ये देखिए होते होते कितना गाढ़ा हो गया है, ये देखिए। और एक बार ही हम गैस की फ्लेम को बंद कर रहे हैं ताकि क्योंकि अभी हम इसमें फूड कलर वगैरह ऐड करेंगे ना तो नीचे से लग ना जाए, क्योंकि हम इसको थोड़ा चम्मच चला नहीं सकते उस टाइम इतना। तो यहाँ पर अभी हम पहले चेक करेंगे कि ये कितना रेडी है, मीन्स कि ये थोड़ा मैंने इस वाले स्पून पे लिया है इसको। इसको ना हम थोड़ा ठंडा करने, ठंडा करेंगे और फिर इसको चेक करते हैं। देखिए थोड़ा सा ये जो साइड का पार्ट ये ठंडा हुआ है, तो अभी हम इसको हाथों में रब करेंगे। अगर ये एक साथ इकट्ठा होता है तो it means ये रेडी है। ये देखिए, ये देखिए स्टिक नहीं हो रहा है, इसका मतलब ये रेडी है। अभी हम इसको ज़्यादा नहीं चलाएंगे क्योंकि हल्का ठंडा भी तो होगा ना। अगर ज़्यादा सारा गैस पे हम इसको पका लेंगे ना तो फिर ये जल्दी टाइट हो जाएगा और भी पेड़े बनने के बाद। तो उससे पहले हम हल्का सा इसको मिक्स करेंगे और अब हम इसमें डालेंगे येलो फूड कलर। मैं यहाँ पर yellow food gel food colour डाल रही हूँ, आप लिक्विड भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसके मैं सिर्फ दो ड्रॉप डाल रही हूँ और ज़्यादा कलर नहीं चाहिए, दो ड्रॉप में इस अपना काम हो जाएगा इसके अंदर। और इसके बाद मैं इसमें डालूँगी, इसको एक बार मिक्स कर लेते हैं फिर डालेंगे, देखते हैं कलर कितना आ रहा है, कैसा है। अगर ज़्यादा और नीड होगी तो हम डालेंगे, अदरवाइज़ नहीं। जैसा हमें लाइट कलर ही चाहिए पेड़े में, ज़्यादा येलो अच्छा नहीं लगता और वैसे भी ज़्यादा फूड कलर हेल्थ के लिए अच्छे नहीं होते हैं। इतना सफिशिएंट है हमारे लिए। अब मैं इसमें डालूँगी एसेंस, क्योंकि केसर और पिस्ता के पेड़े हैं तो यहाँ पर मैं डाल रही हूँ केसर डाल दिया हमने, येलो कलर डाल दिया है। और अब मैं डाल रही हूँ इसमें पिस्ता का एसेंस, जो कि है सात से आठ ड्रॉप्स डाल रही हूँ। ये आपको कोई भी ग्रॉसरी स्टोर से मिल जाएगा या फिर जहाँ पे भी बेकरी के आइटम मिलते हैं वहाँ मिल जाएगा, कहीं पे भी इजीली अवेलेबल होता है ये। और अभी हम इसको एक बारी हल्का सा और गैस ऑन किया हमने और लो पे रखा है गैस को, और एक बारी सिर्फ आधे से एक मिनट के लिए इसको मिक्स करेंगे बस।
और जल्दी से हमने गैस को बंद कर लेना है, ज़्यादा देर नहीं लगानी है। और इसको हम इस तरीके से फैला कर और कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए ठंडा होने देंगे। अगर ये टाइट है तो ज़्यादा ठंडा होने मत देना, अदरवाइज़ इसका फिर Peda बनेगा नहीं ना। अभी हम इसमें डाल रही हैं लास्ट में ये इलायची पाउडर है, ये थोड़ा सा इलायची का पाउडर इसमें मैं डाल रही हूँ और इसको फिर से मिक्स कर लेंगे। ये ये भी मिक्स हो गया। अभी हम इसको 10 से पंद्रह से ज़्यादा नहीं, ज़्यादा वो ज़्यादा से ज़्यादा 10 मिनट ही ठंडा करना पड़ेगा आपको, उसको ज़्यादा नहीं करना पड़ेगा। और जब ये 10 से 15 मिनट बाद ठंडा हो जाता है ना, तो ये ऐसा हो गया। देखिए अभी हमने इसको क्या करना है, थोड़ा सा गूंदना है। जैसे हम डो कोई भी होता है ना, जैसे रोटी का और जैसे मैश करके गूंदते हैं ना, उसी तरह से इसको थोड़ा हमने मैश करना है। तो इसके लिए मैंने ये प्लेट ले ली स्टील की, उसके ऊपर ही मैं सारा डाल दूँगी और इसको हल्का सा हम मैश करेंगे डो की डो को जैसे करते हैं। ज़्यादा नहीं करना, अदरवाइज़ ये अपना घी छोड़ देता है, मावा मावा में से घी निकलने लगेगा। हल्का हल्का सा ही करना है क्योंकि और इसमें अब जैसे ये इससे करने से क्या होगा, ये मावा थोड़ा सॉफ्ट होगा, पेड़े भी सॉफ्ट बनेंगे। और अगर इस स्टेज पे आपको लगे कि मावा थोड़ा टाइट है तो आप हल्का गुनगुना गुनगुना दूध होता है ना, थोड़ा सा गर्म दूध वो डालकर कर सकते हैं, या इसमें आपको ये ड्राई लग रहा हो तो, अदरवाइज़ ज़रूरत नहीं है। अगर लगे, इफ़ अगर आपको लगे तो आप डाल सकते हो, अदरवाइज़ नीड नहीं है। ये देखिए हमारा Peda, हमारा डो सही है, हम इसमें कुछ नहीं डाल रहे हैं। बस इस तरीके से ये देखिए हमने एक बॉल बना के देखी है पेड़े के जैसी, तो ये रेडी है। तो अब हम इससे Peda बनाएंगे और इस प्लेट को हम साइड में रख देते हैं। और इसके अलावा अभी हम Peda तो बनाएंगे इससे, और Peda के ऊपर डेकोरेशन के लिए पिस्ता कटिंग किया है, ये लगाएंगे हम, क्योंकि केसर और पिस्ता के पेड़े एसेंस तो हमने डाल दिया, फ्लेवर आ गया, बट पिस्ता भी तो होनी चाहिए ना। अभी हम पेड़े बनाते हैं। तो ये छोटा सा इसका एक बॉल जितना इतना सा इसका पार्ट लिया है और इसको इसका बॉल बनाएंगे, इसका Peda. ये देखिए इस तरीके से, और सारे डो से मैं इसी तरीके से पेड़े बना लूँगी। और पेड़े बनने के बाद हम इनको थोड़ा गार्निश करेंगे फिर पिस्ता से। फटाफट फटाफट मैंने ये सारे बना लिए। और अभी जब ये पेड़े बन चुके हैं तो अभी हम इस पर डालेंगे पिस्ता डेकोरेशन के लिए ऊपर ऊपर पे। ये देखिए, इसमें कोई क्रैक्स वगैरह भी नहीं है। इस तरह से हम उस पर ऊपर पूरी पिस्ता से गार्निशिंग कर लेंगे। और अभी तो ये है ना गोल लड्डू जैसे दिख रहे हैं, बट इसको Peda Peda के Peda, पेड़े का जो शेप होता है ना वो देने के लिए क्या करना है वो मैं अभी ये पिस्ता लगाने के बाद आपको दिखाऊंगी। सब पर हमने इस तरीके से पिस्ता लगा के रेडी कर लिया है। अभी ना ये जो फिंगर है ना अपनी, इससे इसको सेंटर से जहाँ पिस्ता लगा है ना इस तरीके से प्रेस कर देंगे। ज़्यादा भी मत करना वरना ये टूट जाएंगे। हल्के हाथ से ही प्रेस करना एक एक ही फिंगर से। ये ज़्यादा किया तो ये फट मतलब टूट जाएगा Peda इस तरीके से। तो ऐसे हम हमारे सारे Kesar peda रेडी कर लेंगे। अगर आपको ये रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो please like comment share subscribe करना मत भूलना। और एडवांस में आप सभी को हैप्पी दिवाली, दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सभी हंसते मुस्कुराते रहें, अच्छा रहें, आपका ये साल अच्छे से जाए। और ये मेरी तरफ से दिवाली का मुंह मीठा आप कर लीजिएगा। And thanks for watching, thank you so much.